Hello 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 everyone, स्वागत है आप सभी का Bhumika Chauhan English चैनल पर। आज की ये जो क्लास है ये है poets and pancakes का कंप्लीट explanation. आज की ये वीडियो अगर आपने देख ली तो इस चैप्टर में कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को बचने वाला नहीं है। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। चैप्टर आप जब बुक से रीड करते हैं तो हाँ, थोड़ा सा आप लोगों को कंफ्यूज कर देता होगा, थोड़ा सा आप लोगों को मुश्किल लगता होगा, लेकिन आज सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज poets and pancakes. अब आप सोच रहे होंगे यार Pancakes क्या होते हैं। आपने यहाँ पे देखा है, आपने मालपुए बनते हैं, मालपुए देखे हैं, पर यहाँ पर तो ये ना अंग्रेजी मालपुए टाइप की एक वैसे तो डिश होती है, पर यहां पर Pancakes जो हैं वो एक मेकअप ब्रांड है। लड़कियां फेस पे यूज करती है ना फेस पाउडर वगैरह टाइप का, बस वही होता है ये। <laughs> ठीक है, तो ये क्या होता था, ये एक मेकअप का ब्रांड है। अब पोएट्स कवि, Pancakes ये मेकअप ब्रांड। एक्चुअल में इस चैप्टर के अंदर जो फिल्म इंडस्ट्री होती थी, शुरुआती दिन जो थे जब हम आजाद हुए, उसके बाद जो हमारी फिल्म इंडस्ट्री रही, उस समय के दिनों की बात की गई है कि कैसे चीजें हुआ करती थी, स्टूडियो कैसा होता था, शूटिंग कैसे हुआ करती थी, ठीक है, उन सब चीजों के बारे में बात की गई है। तो अलग-अलग चीजें हैं चैप्टर के अंदर, अलग-अलग चीजों के डिस्क्रिप्शन है चैप्टर के अंदर। मेन तो जेमिनी स्टूडियो के बारे में बताया गया है। तो आइए शुरू करते हैं। अशोक मित्रन द्वारा लिखा गया ये है, my years with boss से लिया गया है, ठीक है, my years with boss से जो <clears throat> autobiography थी, ठीक है, उससे ये लिया गया है, अशोक मित्रन द्वारा लिखी गई। It shows the time period when he used to work in the Gemini studio. अब जेमिनी स्टूडियो क्या था, ये फिल्में बना करती थी। आपने देखा होगा अक्सर आ, फिल्म इंडस्ट्री जो है, ऑब्वियसली यहां पर क्या होता है, बहुत सारे अलग-अलग स्टूडियोज होते हैं जहां पर शूटिंग होती है, ठीक है। तो पहले बाहर आउटडोर शूटिंग से ज्यादा इन स्टूडियोज वगैरह में ही सेट बना के शूटिंग की जाती थी। अब देखो, it shows the time period when he used to work in Gemini studio. उस समय की बात है जब ये जेमिनी स्टूडियो में काम किया करते थे, ठीक है। So it was a very famous film studio of that time. उस समय का बहुत जाना माना फिल्म स्टूडियो था और वहां पर इसको बहुत एक्सपोजर मिला, ठीक है, बहुत सारी चीजें देखने को मिली, जाना माना था, तो ऑब्वियसली काम बहुत ज्यादा करने को मिला। जब आपको काम बहुत ज्यादा करने को मिलता है तो आपको नई नई चीजें सीखने के लिए मिलती हैं। So we came to know that he used to cut paper cuttings of different topics. तो यहां पर हमें पता चलता है कि ये क्या किया करते थे। बेसिकली इनका काम लोगों को लगता था कि कोई काम ही नहीं है, क्योंकि ये पेपर में से कटिंग्स वगैरह निकाला करते थे अलग अलग टॉपिक्स के ऊपर, जो भी इन्हें बोला जाता था।
चलिए स्टार्टिंग करते हैं द मेकअप डिपार्टमेंट से। सबसे पहले बताया गया है मेकअप डिपार्टमेंट कैसा था जेमिनी स्टूडियो का। अब मेकअप डिपार्टमेंट बिल्डिंग में था, कौन सी बिल्डिंग में, which was said to be Robert Clive's erstwhile stable. कि भाई पहले ना ये रॉबर्ट क्लाइव जो थे ना उनका अस्तबल हुआ करता था, ठीक है, जहाँ अब क्या था, जहाँ पर अब हमारा ये मेकअप डिपार्टमेंट था, ठीक है। In the studios the makeup material with the brand name Pancake was used profusely. अब वो कह रहे हैं इन स्टूडियोज के अंदर एक नाम था पैनकेक नाम का मेकअप ब्रांड था, वो बहुत ज्यादा मात्रा में यूज हुआ करता था। तो यहाँ पर ना व्यंग्य बहुत ज्यादा कसते हैं हमारे राइटर, और वो ये कहते हैं कि यार लोगों की अच्छी भली शक्ल मेकअप करके बिगाड़ दी जाती है, ठीक है। चलिए, all actresses of yesteryears were familiar with it. बोले जब वो पुराने टाइम के एक्ट्रेसेस होंगी ना वो जानती होंगी इस मेकअप ब्रांड को, अभी वाली शायद ना जानती हो। The author feels that modern actresses may not be aware of its existence. अब वो कई कई एक्ट्रेसेस के नाम लेके बताते हैं कि हो सकता है वैजयंती माला इसके बारे में जानती हो पर नई वाली एक्ट्रेसेस इसके बारे में ना जानती हो, ठीक है। The author mocks Robert Clive by saying that during his short life, अब रॉबर्ट क्लाइव को यहाँ पर तंज कसते हुए या उनका मजाक उड़ाते हुए आ, वो बोलते हैं कि रॉबर्ट क्लाइव जो यहाँ पर बहुत ही थोड़े समय के लिए ही रहे, उन्होंने काफी सारे घर बदले, lived in a number of residencies in Madras, Madras के अंदर काफी सारे घर बदले और काफी उन्होंने युद्ध भी लड़े और यहाँ पर ही उन्होंने शादी भी की। तो काफी सारी चीजें जो है रॉबर्ट क्लाइव के बारे में भी बताई गई पुराने समय की। The makeup room looked like a hair cutting salon. अब आपने बाल कटवाने जाते हो, जाते हो ना सैलॉन में, तो वहाँ पे शीशों पे देखा होगा आपने अक्सर बहुत सारी लाइट्स लगी रहती हैं, ठीक है। तो वो कह रहे थे यार यहाँ का मेकअप डिपार्टमेंट जो था ना ये भी ऐसा ही था, जो सैलॉन के अंदर जाते हो जब लाइट ही लाइटें होती है आप एकदम से सुंदर लगने लग जाते हो, बोले बिल्कुल हेयर कटिंग सैलॉन जैसा था वो भी। It was crowded with large mirrors, भरा पड़ा था वो, बड़े बड़े शीशे थे, एंड फ्लडेड विद लाइट, और बाढ़ आई हुई थी लाइटों की, मतलब बहुत ज्यादा लाइट्स वहाँ पे थी। It was not a very pleasing experience. बोले अब पता है हम यहाँ पे जैसे स्टूडियो में हम क्लास बना रहे हैं तो यहाँ पे लाइट है, ऊपर लाइट है, यहाँ पे लाइट है, यहाँ पे लाइट है, हर जगह लाइट है, ठीक है। तो हम अगर यहाँ पे एसी ना चले ना तो हम क्लास ले नहीं सकते, इतनी गर्मी हो जाती है, क्योंकि इसकी स्क्रीन की हीट, सारी लाइट्स की हीट बहुत ज्यादा हो जाती है। तो यहाँ पर भी वो यही कह रहे हैं कि आसान नहीं था इस कमरे के अंदर बैठ के मेकअप करवाना, झुलस जाए इंसान, इतनी गर्मी लगती थी। और उस समय तो एसी वगैरह यार हुआ ही नहीं करते थे, ठीक है। It was not a very pleasing experience to get the makeup done. तो इतना आसान नहीं था यहाँ पे बैठ के मेकअप करवाना, because of the heat from the dazzling lights, क्योंकि इन लाइट्स से जो हीट निकलती थी ना वो बहुत स्ट्रांग होती थी। और अब तो ये एलईडी लाइट्स है, उस समय में थोड़ी ना एलईडी लाइट्स होती थी। आप किसी बल्ब के सामने बैठ के देखो, बल्ब के सामने अगर बैठ जाओगे कितनी ज्यादा तपत होती है बल्ब की, जब एलईडी लाइट्स की इतनी गर्मी हो जाती है तो उनकी कितनी हो जाती होगी। तो बोलते हैं ये बहुत मुश्किल होता है वहां पर बैठकर मेकअप करवाना। Department was initially headed by a Bengali. तो शुरुआत में तो इस डिपार्टमेंट का हेड एक बंगाली था। He was succeeded by a Maharashtrian, उसके बाद एक महाराष्ट्रियन बना उसका head, who was assisted by a Dharwad Kannadiga. Kannadiga कौन होते हैं? धारवाड़ एक डिस्ट्रिक्ट है, कन्नडिगा वो लोग जो कन्नड़ लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है, जिनकी मदर टंग कन्नड़ होती है। तो उसके बाद वहां पर एक धारवाड़ कन्नडिगा आया, धारवाड़ डिस्ट्रिक्ट है वहां की, और कन्नडिगा एक ऐसा इंसान जो कन्नड़ बोलता हो। Then different people belonging to different states occupied the position there. फिर अलग-अलग लोग अलग-अलग स्टेट्स के वहां पर आते गए, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि नेशनल इंटीग्रेशन मेकअप डिपार्टमेंट जो है वो राष्ट्रीय एकता का एक चिन्ह हमें दिखाई देता है। पहले वहां पर एक महाराष्ट्रियन था, बंगाली था, फिर धारवाड़ से आया बंदा, अलग-अलग लोग, और फिर अलग-अलग स्टेट्स के लोग भी हमें वहां पर देखने के लिए मिले। The author points out that all this shows that the makeup department was an ideal specimen integration. अब ऑथर यहां पर क्या कह रहे हैं? ऑथर बेसिकली यही बोल रहे हैं कि ये जो मेकअप डिपार्टमेंट था ये ये दर्शाता है कि वो एक आइडल नमूना है किस चीज का? नेशनल इंटीग्रेशन का, राष्ट्रीय एकता का एक बहुत ही बेहतर नमूना मेकअप डिपार्टमेंट है। क्यों? क्योंकि हर स्टेट के, हर जगह के लोग जो है यहां पर आकर काम कर चुके हैं, ठीक है। So the author jokingly tells the readers about the skills of these makeup men. अब वो बहुत मजाकिया रूप से जो ये मेकअप डिपार्टमेंट में लोग हैं, जो काम कर रहे हैं, जो लोगों का हीरो हीरोइंस का, बाकी के लोगों का मेकअप करने का काम कर रहे हैं, वो उनके ऊपर अब हंसी उड़ाते हुए कहते हैं कि यार इनके मेकअप स्किल्स कमाल के हैं। कैसे? With quite a lot of pancake and other potions and lotions, they could mar the beauty of any person. कि भाई थोड़े से पैनकेक और अलग-अलग तरीके के पोशन लोशन लगा लगा के ये किसी भी इंसान की खूबसूरती को बदसूरती में बदल सकते हैं। मार मतलब बिगाड़ सकते हैं खूबसूरती को। तो, अ, यहाँ पर ये मेकअप के पक्ष में नहीं दिख रहे हैं, बट कैमरा के लिए मेकअप करना पड़ता है, ठीक है, ताकि आप उसके अंदर अच्छे लगे। पर अब आप रियल में उन्हें देख लेंगे तो आपको लगेगा यार ये क्या शक्ल बिगाड़ दी, ठीक है। However, Ashok Mitran clarifies by saying that perhaps the hideous crimson colored makeup was important to look presentable on the screen. See, कि अशोक मित्रन जी फिर क्लैरिफाई करते हैं इस बात को कि हो सकता है ये बहुत ही भद्दा दिखने वाला, लाल लाल गाल कर देते थे और ऐसा कर देते थे, तो ये मेकअप हो सकता है कि जरूरी है कैमरा में अच्छा दिखने के लिए। ऑब्वियसली वो जरूरी है कैमरा में अच्छा दिखने के लिए, राइट? एन इलेबोरेट डिवीजन। अब a strict hierarchy in the makeup department. Makeup department में बहुत ज्यादा हायरार्की थी, मतलब हायरार्की मतलब ये कि भाई मैं हेड हूं, तू मेरा असिस्टेंट है, फिर वो बिल्कुल जूनियर है, ये वाली हायरार्की।
तो वो कहते थे कि जो बिल्कुल मेन हेड होता था वो हीरो हीरोइन का मेकअप करता था, फिर उसके बाद वाला वो बाकी के साइड एक्टर्स का करता था, फिर जो बिल्कुल जूनियर होगा वो क्राउड का मेकअप करेगा, समझे? तो ये सीन रहता था। An elaborate division of work marked the makeup department, कि भाई डिवाइड कर रखा था काम। कैसे? The chief makeup man dressed up the actors in lead roles. अब जो चीफ मेकअप मैन था वो क्या करता था, वो मेन लीड वाले जो एक्टर्स थे उनको ड्रेसअप किया करता था। His senior assistant looked after the second hero heroine. अब उसका जो सीनियर असिस्टेंट है वो जो दूसरे हीरो हीरोइन है उनका मेकअप किया करते थे। While the junior assistant took charge of the main comedian. Junior assistant है वो कॉमेडियन का मेकअप करेगा। वहीं पर the players who played the crowd, जो प्लेयर क्राउड का, भीड़ का रोल कर रहे हैं, were looked after by the office boy of the department. वो जो ऑफिस बॉय होता था डिपार्टमेंट का वो उनका मेकअप किया करता था। तो बोले ये डिवाइड था, ऐसा नहीं है ऑफिस बॉय हीरो हीरोइन का मेकअप कर देगा, नहीं, ये नहीं होगा बिल्कुल भी, ठीक है। चलो अब ऑफिस बॉय कौन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है पार्ट इस चैप्टर का, ध्यान दीजिएगा। Office boy was not exactly a boy. Office boy के नाम से आप सोचोगे कोई लड़का है, नहीं, he was in his early forties, चालीस साल तक का इंसान है वो, ठीक है, चालीस का मतलब अपनी शुरुआती चालीस वाले दौर में है वो। He joined the studio years back, काफी सालों पहले इसने ये स्टूडियो ज्वाइन किया था, and aspired to be a top film star. और वो क्या बनना चाहता था, फिल्म स्टार बनना चाहता था। आपने देखा होगा यार कितने सारे फिल्म स्टार्स ऐसे हैं जो पहले ऑफिस बॉय का काम करते थे या जूनियर आर्टिस्ट का काम करते थे या बैकग्राउंड डांसर्स जो होते हैं इनका काम किया करते थे, राइट। तो ये भी ऐसे ही सपने लेके यहाँ पर आए थे कि वो कुछ कुछ बनेंगे, या एक स्क्रीन राइटर बनेंगे या डायरेक्टर बनेंगे या लिरिक राइटर बनेंगे, कुछ तो बनेंगे लाइफ में। ही ऑल्सो रोट पोइट्री, तो ऑफिस बॉय जो है वो लिखता भी था, पोइट्री भी करता था। On the days of crowd shooting he mixed the makeup material. और क्राउड शूटिंग वाले दिन क्या करता था वो, सारा जितना भी मेकअप मटेरियल है बहुत सारे बड़े उसमें, क्योंकि क्राउड का मेकअप करना है उसको, तो वो उसको बहुत सारा मटेरियल जो है भिगो लेता था और लोगों के चेहरों पे पोत देता था। The narrator worked in a cubicle. अब यहां पर हम बात करेंगे नैरेटर की कि वो एक स्टूडियो में काम करते थे, उनका एक क्यूबिकल था इस तरीके का, ठीक है, जिसके अंदर वो काम किया करते थे। और क्या काम किया करते थे वो, His work was to cut newspaper clippings and store them in files. कि भाई न्यूज़पेपर में जो भी बात आ रही है, जो भी स्टोरीज वगैरह आ रही है, वो काटना और उनको एक उसमें स्टोर करना फाइल में। Everybody thought that his work was next to nothing. तो सब लोग क्या सोचते थे, सब लोग ये सोचते थे कि यार इसका काम तो ना, क्या काम करता है ये फालतू का, इसका काम कोई काम है, मतलब उसके काम को ना काम नहीं माना जाता था। And so he was continuously lectured by other employees, और इसीलिए वो लगातार uh, दूसरे एम्प्लॉयज से लेक्चर सुनता रहता था लंबे लंबे।
कोई भी आता था उसे परेशान करके चला जाता था वैसा। The office boy often came to his cubicle and gave vent to his feelings of frustrations और इरिटेशन। अब ऑफिस बॉय को लगता था कि ये नैरेटर तो कोई काम करता ही नहीं है, है ना, तो वो हमेशा अपनी इरिटेशन फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए इनके पास आ जाया करता था। The narrator desperately wished to escape from his continuous tirade. अब वो हमेशा नैरेटर सोचते थे ये जाए यार यहाँ से, लगातार उनका यही रहता था कि मैं कैसे भागूं, ये हमेशा किसी की बुराई करता रहता है, इस भाषण से कैसे दूर भागूं। And prayed for crowd shooting. और नैरेटर सोचते हे भगवान कब क्राउड शूटिंग होगी, कब भीड़ वाला शूट होगा और ये बिजी हो जाएगा और मेरे पास से जाएगा ताकि मुझे इसकी बोरिंग कहानियां ना सुननी पड़े। He was the number 2 at Gemini studio. Gemini studio पे नंबर 2 पे था। कौन? कोठमंगलम सुबू। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, कोठमंगलम सुबू। यहां से सवाल आता है एग्जाम में, कौन था ये? देखो वो नंबर 2 पे था जेमिनी स्टूडियो पे। पहले तो बंदा मालिक होगा, मालिक के बाद ये था। ऐसा क्यों? देखो, according to the office boy Subbu did not deserve anything. Office boy क्या, ऑफिस बॉय ना सुब्बू से बहुत चिढ़ता था। ऑफिस बॉय को लगता था कि ये, ये ना बॉस की चमचागिरी करके ना आगे बढ़ रहा है, समझे, इसके अंदर कोई टैलेंट नहीं है ऐसा, और बहुत चिढ़ता था उससे। उसे लगता था इसने मेरी जगह ले ली बॉस की, अ, गुलामी कर करके। So Subbu did not deserve anything because he was neither well educated nor had any exceptional talent. तो वो कह रहे हैं कि सुब्बू कुछ भी डिजर्व नहीं करता क्योंकि ना तो वो अच्छा पढ़ा लिखा है और ना ही उसके अंदर कोई ऐसा एक्सेप्शनल टैलेंट है जो किसी के अंदर भी ना होता हो। His only virtue was being a Brahmin. बोले उसको केवल एक फायदा था, एक गुण था उसके अंदर, क्या? बोले ब्राह्मण था। तो due to which he got opportunities readily, जिसकी वजह से उसे अवसर बहुत ज्यादा मिलते रहे। And he was always cheerful. और सुब्बू को आप देखोगे ना हमेशा हंसता खेलता हुआ, ठीक है, मतलब हमेशा खुश रहने वाला। Kothamangalam Subbu. Even a flop film in which he had a hand couldn't take away his cheerfulness. बोले अगर मान लो उसने कभी फ्लॉप फिल्म भी बना दी जिसमें उसका हाथ है, फिर भी उसके अंदर की वो खुशी, वो एंथू कहीं जाता नहीं था। The narrator takes a dig at him by saying that he always needed people to work for him. और उसके बारे में बोलते हैं और ऐसे कहते हैं कि इसको हमेशा लोग चाहिए काम करवाने के लिए, बहुत काम करवा सकता है ये लोगों से, खुद नहीं करेगा कुछ, करवाएगा, पर काम करवाने का टैलेंट है इसके अंदर। He was ever loyal to the chief. Main बंदे से जो हेड था उसका बहुत वफादार था ये। Subbu could offer countless solution to the problems of the producer of a film. बोले इतने क्रिएटिव आइडियाज थे इसके पास कि ये कोई एक सीन दे दो, उसको करने के, उसको शूट करने के पता नहीं कितने कितने तरीके बता सकता है ये। काउंटलेस आइडियाज है इसके पास, सोल्यूशंस है किसी भी प्रॉब्लम के। प्रोड्यूसर ने बोला ये शूट सीन ऐसा अच्छा नहीं लग रहा है, वो 10 और आपको एग्जाम्पल दे देगा कि अच्छा ऐसे नहीं ऐसे कर लो, अच्छा ऐसे नहीं ऐसे कर लो। तो हमारे नैरेटर कहते हैं कि यार ऐसा बंदा अगर पास में हो ना तो फिल्म बसाना बनाना तो बिल्कुल ईजी काम हो सकता है, इतना क्रिएटिव बंदा।
The narrator comments that film making was quite simple with a man like Subu around. वो करते हैं टिप्पणी इस बात पे कि फिल्म मेकिंग अगर सुबू जैसा बंदा आसपास होना तो बहुत आसान है, बहुत बहुत ज्यादा। Although he was capable of writing on intricate topics, हालांकि वो लिखा भी करता था और बहुत जटिल मुद्दों पर लिखा करता था, पोइट्री भी लिखता था वो, right. He his success in films overshadowed his literary genius. तो कहीं ना कहीं, अ, उसका जो साहित्यिक कला थी उसके अंदर वो कहीं ना कहीं ढक गई, छुप गई, ओवरशैडो हो गई। किस वजह से? जो उसकी सक्सेस थी मूवीज में उसकी वजह से। And he composed story poems in folk diction, और उन्होंने स्टोरी पोम्स भी लिखी हैं, मतलब ऐसी कविताएं जो कहानी के रूप में होती है, जिन कविताओं से कोई कहानी का पता चल रहा है, ठीक है, फॉक डिक्शन में, फॉक शैली में। He recreated the mood and manner of the Devdasis of the early 20th century. उसने रिक्रिएट किया है मूड और मैनर किनका, जो देवदासीज होती थी। देवदासीज कौन होती थी? Servant of God, early 20th century में। तो उनका भी इन्होंने मूड और मैनर करे, वो रिक्रिएट किया है, एज इन उनको भी एक नया वो दिया है, समझे। तो ये काफी मतलब टैलेंटेड दिखाया गया है कि अपने लेखों में इन्होंने उनके बारे में जो वर्णन किया है, ठीक है, रिक्रिएटेड इसीलिए बोला गया कि उन्होंने अपनी कहानियों में, उन्होंने अपने लेखों में जो देवदासीज हैं उनके बारे में जो उल्लेख किया है वो बिल्कुल नया है, अलग है, मैनर बहुत अलग है, तरीका बहुत अलग है, ठीक है। The narrator mocks Subu by saying, Subu the actor and the sycophant, sycophant चमचा। अब क्या बोला जा रहा है, नैरेटर जो है वो मॉक करते हैं सुबू को, फिर उसके ऊपर मजे लेते हैं और कहते हैं by saying that he was an amazing actor, कि बड़ा एक नंबर का एक्टर है भाई। कैसे? Although he played minor roles, छोटे छोटे रोल करता है बेशक मूवीज में, बिल्कुल छोटे छोटे, he performed them better than the lead actors, पर जो मेन लीड एक्टर है ना उससे बेहतर कर देता है। आपने देखा होगा बहुत सारी पिक्चर्स ऐसी है जिसके अंदर मेन लीड रोल इतना फेमस नहीं हुए जितने ये छोटे छोटे रोल्स फेमस हुए, है ना। He always said nice things about everything and everyone. वो हमेशा अच्छी चीजें बोलता है लोगों के बारे में, हमेशा हमेशा अच्छा बोलता है, किसी के बारे में कभी भी बुरा नहीं बोलता। His house was crowded with acquaintances. इतना अच्छा आदमी है कि उसका घर हमेशा परिचित लोगों से, अक्वेंटेंसेस मतलब जान पहचान के लोगों से, रिलेटिव से भरा रहता है, तो सबकी हेल्प करने वाला बंदा है। ऐसे बंदे से कोई कैसे नफरत कर सकता है? पर ऑफिस बॉय तो जलता है उससे, है ना। He was really close and intimate with the boss and so had many enemies. अब क्योंकि वो बॉस के बहुत ज्यादा करीब था, इस वजह से लोग उससे चिढ़ते थे कि ये तो बॉस का चमचा है, इसे जो भी मिल रहा है बॉस की, अ, चमचागिरी करने की वजह से मिल रहा है, ये सोचते थे लोग। The story department comprised of a lawyer and a group of writers. अब बात आती है स्टोरी डिपार्टमेंट की। अलग-अलग लोगों के बारे में बात की गई है ना, इसलिए बता रही हूँ। Story department comprised of a lawyer and a group of writers and poets beside Subu. अब स्टोरी डिपार्टमेंट के अंदर कौन-कौन थे? लॉयर था, कुछ राइटर्स थे, Poets थे, ठीक है, besides Subbu. The lawyer was the legal adviser. Lawyer जो था वो कौन होता है? लीगल एडवाइजर होता है। But everybody referred to him as the legal, the legal adviser. He had unintentionally brought about a sad end to the career of a budding talented actress by recording her against the producer. अब देखो, सुनो मेरी बात, यहाँ क्या कह रहे हैं कि यहाँ पर हमारा जो ये, अ, लीगल एडवाइजर था, अ, इसको इलीगल एडवाइजर क्यों बोला गया? सब उसे इलीगल एडवाइजर बोलते थे, क्यों? उसने बिना जाने जानबूझे, मतलब अनजाने में एक एक्ट्रेस के करियर को खत्म कर दिया था कहीं ना कहीं, ठीक है। उसने क्या करा, जब वो एक्ट्रेस चिल्ला रही थी, चीख रही थी, कुछ कर रही थी किसी बात पे, तो उसने वो चीज रिकॉर्ड कर दी और फिर वो सबके सामने सुना दी, जिसकी वजह से वो एक्ट्रेस बहुत एम्बैरेस हुई और फिर उसके बाद वो फिल्में कर ही नहीं पाई, समझे। तो वो ना चाहते हुए शायद कहीं ना कहीं उसने ऐसा काम कर दिया था। स्टोरी डिपार्टमेंट क्या था? Legal adviser looked different from the other members of his department. अब लीगल एडवाइजर जो था ना वो अलग दिखता था बाकी के मेंबर्स से। बाकी के मेंबर्स क्या थे, खादी की धोती कुर्ता पहनते थे, ये पैंट शर्ट पहना करता था, राइट। बाकी के लोग खादी का धोती कुर्ता और ये सब चीजें पहनते थे। So he was close to the boss, वो बॉस के क्लोज था, and was allowed to produce a film which flopped. और उसको फिल्म प्रोड्यूस करने के लिए भी मिली, पर वो फ्लॉप हो गई थी। The lawyer lost his job when the boss closed the story department. और लॉयर की नौकरी चली गई कब? जब बॉस ने स्टोरी डिपार्टमेंट बंद कर दिया। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि स्टोरी डिपार्टमेंट बंद हुआ तो लॉयर की नौकरी चली गई, समझे। Gemini studio the favourite haunt of intelligentsia. कहने का क्या मतलब है कि Gemini studio was a hot favourite among the poets of that time. उस समय पे जो कवि लोग थे उनका बहुत बड़ा फेवरेट था जेमिनी स्टूडियो उस टाइम पे। क्यों? It has an excellent mess which supplied good coffee. बढ़िया मेस था जहां पे बढ़िया कॉफी मिलती थी पूरा दिन। Those were the days when the Congress government had implemented prohibition and people enjoyed their leisure time over a cup of coffee. तो ये those were the days, ये वो समय की बात है when the Congress government had implemented prohibition, कि गवर्नमेंट ने जो थे क्या कर दिए थे, रोक लगा दी थी और लोग जो है वो अपना खाली टाइम कॉफी पे बिताया करते थे। Almost everybody seemed to have ample leisure time at the studio. तो लोगों के पास ऐसा लगता था कि बहुत समय है, सारा दिन है, सारा सारा दिन बैठे रहते थे, कॉफी पीते रहते थे। Most of the people at the studio wore khadi and greatly appreciated Gandhi ji. अब पॉलिटिकल आइडियोलॉजी क्या थी स्टूडियो की, देखते हैं। तो ज्यादातर लोग जो स्टूडियो में थे वो खादी पहनते थे और गांधी जी को बहुत मानते थे।
All of them were supposed to communism and had many misconceptions about it. अब जितने भी लोग थे वो कम्युनिज्म के खिलाफ थे और उनके लिए दिमाग में बहुत सारे मिसकंसेप्शंस भी थे, ठीक है, बहुत सारी गलत बातें थी, गलत अवधारणाएँ थी दिमाग में कम्युनिज्म साम्यवाद के लिए, ठीक है, पढ़ना साम्यवाद के बारे में। They thought communist to be violent with no और कॉन्जुगल फीलिंग्स। तो उन्हें लगता था कि यार कहीं ना कहीं ये कम्युनिस्ट जो होते हैं ना, ये वायलेंट है, ठीक है, ये हिंसक है, कहीं ना कहीं इनके अंदर कोई फिलियल मतलब कि कोई ऐसी फीलिंग नहीं होती है, ये कोई दिल नहीं होता है एक तरीके से इनका, ये बोलना चाहते हैं वो, ठीक है। The M R A, a counter movement, ये मस्त है पार्ट, ध्यान से देखना। The M R A, moral rearmament army, a counter movement to international communism, ये कहीं ना कहीं एक काउंटर मूवमेंट था, किसके लिए? इंटरनेशनल कम्युनिज्म के लिए, अंतरराष्ट्रीय साम्यवाद पर ये काउंटर मूवमेंट था। कैसे? अब the MRA counter movement to international communism visited Madras in 1952। अब ये जो एमआरए थी, मोरल रीआर्मामेंट आर्मी जो थी, ये उन्नीस सौ बावन में मद्रास आई। It comprised of 200 people, 200 लोग थे इसके अंदर। The narrator had information that the big bosses of Madras played into their hands. और नैरेटर जो है उनके पास ये इंफॉर्मेशन थी कि जो बड़े बॉसेस हैं मद्रास के, मतलब जो बड़े-बड़े जाने पहचाने लोग हैं मद्रास के, प्लेड इनटू देयर हैंड्स, वो नाचते हैं उनकी उंगलियों पर। The group was criticised by calling it an international circus. अब कहीं ना कहीं जो ग्रुप है उसको क्रिटिसाइज किया जाता था by calling it an international circus, इसको एक इंटरनेशनल सर्कस बोल दिया गया। क्या बोल दिया गया? International circus. एमआरए जो था वो दो प्ले दो प्ले प्रेजेंट करता था, क्या? Jotham Valley and the Forgotten Factor. पर ये दोनों प्ले इतने शानदार थे, इतने शानदार थे कि बहुत पसंद किए गए लोगों के द्वारा, ये जो दोनों प्ले इन लोगों ने दिखाए, ठीक है। Their sets and costumes were wonderful. 200 लोग तो थे, पर उनके सेट और कॉस्ट्यूम, सिंपल स्टोरी होती थी, पर सेट और कॉस्ट्यूम इतने अच्छे होते थे, इतने प्यारे होते थे कि लोग देखते रह जाते थे। The Gemini family comprising of 600 members saw the plays repeatedly. अब जेमिनी फैमिली जिसके अंदर 600 लोग थे, बार बार इन प्लेस को देखा करते थे, इतने सुंदर, इतने बढ़िया बनाए हुए, ठीक है। The Tamil and Madras drama community were really impressed by them. Tamil और मद्रास ड्रामा कम्युनिटी जो थी वो बहुत ज्यादा इंप्रेस हो गई इनसे। The sunrise and sunset scenes of, जो सनराइज और सनसेट सीन दिखाते थे ना ये जॉथम वैली प्ले के अंदर, वो तो भाई रिपीट होने लगे, अपने प्ले में यूज करने लगे लोग उन चीजों को।
ठीक है ना। The narrator feels that hosting the group was a welcome change from their monotonous routine at the studio. तो अब यहाँ पर नैरेटर को ये लगने लगा कि होस्टिंग द ग्रुप, भाई उस ग्रुप को होस्ट करना, उसकी मेहमान नवाजी करना, was a welcome change from their monotonous routine. ये कहीं ना कहीं एक बदलाव था, वरना रोजमर्रा की उनकी वैसी जिंदगी चल रही थी, उससे हटकर। अनदर विजिटर वाज सून। अब एक और बंदा आता है जेमिनी स्टूडियो में, वो भी गजब का होता है। कैसे? एक और बंदा जेमिनी, जैसे अभी तो ये एमआरए वाले आए, दो प्ले दिखा के गए, अब एक और बंदा आता है। The staff did not have the faintest idea about him. इसके बारे में किसी को नहीं पता था कि ये बंदा है कौन, कोई नहीं जानता था। He was rumoured to be a poet और एडिटर। ऐसी अफवाह थी कि वो कोई एक पोइट या एडिटर है। Visitor was not connected with any of the famous British publication. और जो विजिटर था वो किसी से जुड़ा हुआ नहीं था, ठीक है, किसी भी फेमस ब्रिटिश पब्लिकेशन से उसका कोई ताल्लुकात नहीं था। However, the guest arrived and the boss read out a very long speech. अब वो गेस्ट आ गया तो बॉस ने बहुत लंबी चौड़ी स्पीच भी सुनाई that need not have much to say about the visitor, जिसके अंदर विजिटर के बारे में कोई ज्यादा चीजें नहीं थी। When the guest's turn came to address the audience, लेकिन जब गेस्ट की बारी आई सभी, अ, दर्शकों को संबोधित करने की, कुछ सुनाने की, his accent could not be understood by anybody. अब वो बाहर का बंदा था यार, किसी को उसकी भाषा ही समझ में नहीं आई कि क्या बोल रहा है, किस एक्सेंट में english बोल रहा है। His visit remained an unexplained mystery. और उसकी जो विजिट थी वो अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री, रहस्य बन के ही रह गई। वहां लोग सुने तो सही उसको, पर किसी को कुछ समझ नहीं आया ये क्या है, क्या बोल रहा है, किस भाषा में बोल रहा है, किस मुद्दे पे बात कर रहा है, किसी को कुछ पल्ले नहीं पड़ा। A short story contest organized by the Encounter. अब दी एनकाउंटर जो है वो कहीं ना कहीं एक पीरियोडिकल है, एक मैगजीन समझ लो, ठीक है। तो उसने क्या किया, पब्लिकेशन समझ लो। Narrator wanted to have an idea about the periodical's credentials before participating in the contest and spending on the postage. अब वो क्या जानना चाहते थे कि भाई कितना पैसा लग रहा है, ये दी एनकाउंटर जो है क्या-क्या चीजें डिमांड करता है, अगर मुझे इस कंपटीशन में हिस्सा लेना है तो, ठीक है। ये जो दी एनकाउंटर शॉर्ट स्टोरी का कॉन्टेस्ट ऑर्गेनाइज करना है, अगर मुझे इसके अंदर लेना है हिस्सा, तो वो सारी चीजें जानना चाहता था कि कितना पैसा लगता है, क्या-क्या चाहिए होता है कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए। और बोले कि पहले देख लेता हूँ, पढ़ लेता हूँ इसके बारे में, तभी पैसे लगाऊंगा, अपनी स्टोरी भेजूंगा आगे। He checked at the British Council Library and found out that editor's name was Stephen Spender. और जब उसने काउंसिल लाइब्रेरी चेक किया तो वहां पर उसे पता चला कि उसका एडिटर कौन है, दी एनकाउंटर का एडिटर कौन है, स्टेफन स्पेंडर। अब पता है ये स्टेफन स्पेंडर कौन था, जो जेमिनी स्टूडियो आया था भाषण देने के लिए। He recalled that this was the same editor who was the guest at Gemini Studio. बोले यही तो था जेमिनी स्टूडियो पे जो गेस्ट था।
The writer felt that he had discovered a long lost brother. <laughs> और राइटर को ऐसे लगता है कि हाय कोई बहुत ही पुराना बिछड़ा मेरा भाई जो है ऐसा लग रहा है कि मिल गया है, ठीक है। और उसने बहुत एक्साइटमेंट के साथ अपनी एंट्री भेज दी, ठीक है, ऐसे भेजी जैसे वो उसे जानता हो। Some years after leaving his job at the Gemini studio, कुछ सालों बाद जब उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी जेमिनी स्टूडियो पे, narrator bought a low priced copy of a book. तो उन्होंने ना एक स्टूडेंट एडिशन जो नहीं होते बच्चों के लिए जो एडिशन निकलता है किताब का, सस्ता होता है, वो कॉपी टाइप होता है, द गॉड दैट फेल्ड ये खरीदी उन्होंने, ठीक है। Released on fiftieth anniversary of the Russian revolution, Russian revolution की पचासवीं एनिवर्सरी पे वो रिलीज हुई थी कॉपीज और वो सस्ता एडिशन था। द गॉड दैट फेल्ड उन्होंने खरीदी। अब उसके अंदर क्या था? It was a compilation of six essays, छह एसे थे उसके अंदर, छह अलग-अलग ऑथर्स के द्वारा, ठीक है। और उनकी जर्नी थी कम्युनिज्म की तरफ एंड देयर डिसअपॉइंटेड रिटर्न, और कैसे वो साम्यवाद से फिर वापस आए, ठीक है, कि वो चीज सही नहीं है, उन्होंने रिटर्न ले लिया। सो स्टेफन स्पेंडर उनमें से ही एक थे and narrator instantly recalled Stephen Spender's visit to the Gemini studio, और फिर उन्हें एकदम से याद आ जाता है कि हाँ ये शायद उस समय यहाँ पर यही बात करने के लिए आए थे और ये वही हैं जो आए थे। Thus the mystery was finally solved. और इसीलिए ये जो मिस्ट्री थी, अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री कि कौन आया था, क्या बोल के चला गया, वो फाइनली सॉल्व हो गई। और इस तरीके से हमारा ये चैप्टर भी यहाँ खत्म हो गया। तो बेसिकली ये चैप्टर के अंदर बात किसकी की गई है कि आखिरकार ये जो हमारे, अ, फिल्म स्टूडियो है या फिल्म इंडस्ट्री है वो किस तरीके से काम करती थी आज़ादी के बाद जो शुरुआती समय था उस समय। ठीक है, चलिए देन आज की क्लास को यहीं खत्म करते हैं। आशा करती हूँ चैप्टर समझ में आया होगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा अगर कोई डाउट हो तो। एंड ऐसे ही और अमेजिंग वीडियोस के साथ मिलते रहेंगे मेरे चैनल Bhumika Chauhan English पर। Bye bye everyone, take care, all the best.